वैप है वोज्ट आप संवागत है आज हम लोग यह सब कर रहें जिसमें हम लोग sectional front view along a.b, sectional top view along p.q and left hand side view draw करेंगे पहले orthographic views बना लेंगे cutting plane यहां से cut हो रहा है a.b तो हम लोग यह देखो यह जो अब्जेक्ट है उसको हम लोग विजुलाइज कर रहे हैं कि अगर मैं इसको आधा काटूंगा तो कैसा लगेगा तो यह होगे अपना सेक्शनल फ्रेंट फ्यू बराबर अब इसमें हैचिंग कहां पर आएगा यह यह पार्ट पर आएगा यह देखो सुगर आप सामने से देखेंगे तो ऐसा देखेगा लेकिन यह पोर्ट है रिब उसमें हैचिंग नहीं आएगा, क्यों जोंकि हम लोग रूले बनाए कि जब भी हम लोग रिब को पैरलल कटेंगे तब उसमें हैचिंग नहीं करेंगे तो उससाब से देखो cutting plane बनाएंगे टॉपी में जहां पर cut हो रहा है यह देखो dotted line डार्क हो जाएगी और अंदर hatching आएगा यह हो गया AB यह हो गया sectional front view अभी PQ दिया है तो वो line बनाएंगे अभी देखो इसमें थोड़ा difference है जब मैं ऐसे cut plane PQ कट कर रहा हूँ object को तो उसमें जो rib है वो perpendicular cut हो रही है पहले वाले में parallel cut हो रही थी लेकिन इसमें perpendicular cut होगी जढकिन इसमें इसमें कई में आएगी देखो ऐसे आएगा यह पूरा हाच होगा यह जो पॉइंट है उसको प्रजेक करना पड़ेगा यहां पर आएगा सो यह हाच हो जाएगा टॉप वी में तो यह हो गया सेक्शनल टॉप व्यूप यह देखो यह विरेव है लेकिन यह परपेंडिकुलर कट हो रही है तो यह हमें याद रखना पड़ेगा जब पैरलल होगी यह पॉइंट यहां से वो दिखा रहा हो है यह देखो यह डाक कर देता है तो जब पैरलल होगा तब उसमें हैचिंग नहीं करेंगे लेकिन जब उसको परपेंडिकुलर काटेंगे तब उसमें हैचिंग करेंगे तो वो चीज़ याद रखो आप वह आपको काफी काम में आएगी तो आशा करता हूँ कि आपको यह डिफरेंट समझ में आया पैरलल कट और परपेंडिकुलर कट वाला अगला समले के मैं जल्दी लोटूँ है तब तक के लिए धन्यवाद झाला अपको काम में आएगी